हेलो दोस्तो राधा स्वाधा चैनल में आपका स्वागत है आज में लेकिया हूँ टमाटर की बहुत ही टेस्टी खटी मिठी चटनी और इस चटनी को बनाना बहुत एजी है इसे आप बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये चटनी पराठा पूरी या फिर कचोडी के सा हैं अब हम टमाटर को चॉप कर लेंगे तो उपर का जो डंठल का हिस्सा उसे हटा लेते हैं और इस तरीके से टमाटर को हम रफली चॉप कर लेंगे तो यहाँ पर देखे ये जो चटनी है बिल्कुल आप बनाने के लिए लाल-लाली पके टमाटर का यूज करें इसे चटन ने बनाएंगे तो यहां पर मैंने एक कड़ाई लिया है और इसमें मैंने लगबग 1-2 चमज के करीब तेल गरम करने के लिए रख दिया था तेल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चमज सरसो के दाने और आधी छोटी चमज जीरा डाला है और 2 सूखी मिर् और इसे हम कुछ सेकेंड के लिए भून लेंगे जब सबी चीज अच्छे से भून जाएगा तो हमने जो टमाटर का पेस्ट बना के रखा है उसे यहां पर डाल देते हैं और अच्छे से यहां पर इसे मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करक कवर हटा लेते हैं और यहां पर देखे जो पानी था टमाटर का वो सूखना स्टार्ट हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे गूड मिठास के लिए तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं बट मिठी चटनी बना रहे तो थोड़ा सा जादा ही गूड डाले और यहां पर मैंने मिठास के लिए गूड का यूज किया है आप चाहे तो यहां पर चीनी भी डाल सकते हैं और गूड को मिक्स करने के बाद हम इसे फिर से कवर कर देंगे लगबग 2-3 मिनट के लिए गैस का फ्लेम लो और मिडियम के बीच में रखेंगे तो फ्रेंस लग किसमिस आप जरूर आइड करें जब यह चटनी में फूल जाता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में तो यहां पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और फिर से हम इसे कवर कर देंगे और पानी सूखने तक हम इसे पकाएंगे तो फ्रेंस यहां पर देखे टमा होने के बाद और भी गाड़ी हो जाएगी तो इस स्टेज पर ही हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे मैं निकाल लेती हूँ तो फ्रेंस यह देखे टमाटर की बहुत टेस्टी खटी मिठी चटनी बनके तयार हो गया है आप इसे बना के फ्रेज में वन विक तक भी रख सकते हो खराब नहीं होता है और यह पूरी पराठा या फिर कचोड़ी के साथ में बहुत टेस्टी लगता है तो फ्रेंस अगर आपको आज की रेसेपी थोड़ी से भी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को दूसरों साथ जरूर सेयर करें वीडियो को लाइक करें च